हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aftab Study Classes में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग Class 10 के लिए अम्ल और क्षार को देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पता लगेगा कि अम्ल क्या होता है, क्षार क्या होता है। इसके साथ साथ दोस्तों आप यहाँ जानेंगे कि उदासीनीकरण प्रक्रिया क्या होती है। सभी को दोस्तों यहाँ पर मैं बताऊँगा डिटेल से। इससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर एक आपसे क्या कह रहा है, ठीक है। तो प्रश्न नंबर एक कह रहा है आयनन सिद्धांत के आधार पर निम्न की व्याख्या कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करनी है व्याख्या, और व्याख्या का अर्थ आप जानते हैं, व्याख्या का मतलब होता है किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ाकर बताना। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि अम्ल क्या होता है, क्षार क्या होता है, उदासीनीकरण क्या होता है। तो इससे पहले दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे कि अम्ल क्या होता है, ठीक है, अम्ल क्या होता है। अब दोस्तों यहाँ बताना आपको है किसके अनुसार, आर्हेनियस के अनुसार। तो सबसे पहले आप लोग इसका नाम रखिएगा। अब वैज्ञानिक का नाम क्या है, आर्हेनियस। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए है, इसलिए दोस्तों मैंने आपके लिए वीडियो बनाई है, ठीक है। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक देखिएगा और वीडियो कर दीजिएगा लाइक फटाफट से। फिर देखते हैं हम लोग कि आर्हेनियस के अनुसार अम्ल क्या होता है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं आपको बताऊंगा अभी। तो दोस्तों यहाँ पर बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक। तो देखिएगा आर्हेनियस के आयनन सिद्धांत के अनुसार, ठीक है, अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो जलीय विलयन में धनावेशित आयनों में केवल हाइड्रोजन आयन देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर तो आपने पढ़ी होगी, आपको थोड़ी कठिन लग रही होगी। मैं दोस्तों आपको बता रहा हूँ बिल्कुल सिंपल करके कि अम्ल वे पदार्थ हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं, ठीक है, याद कर लीजिएगा और अपनी कॉपी में भी नोट कर सकते हैं आप। फिर से सुनिए एक बार, अम्ल वे पदार्थ हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं, ठीक है। कंप्लीट हो गया होगा आपको, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अम्ल क्या है, अम्ल वे पदार्थ हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं, ठीक है। अब देखते हैं आगे। आगे दोस्तों लिखा है पहला और दूसरा आपके लिए दो उदाहरण दे रखे हैं। पहला उदाहरण अम्ल का है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जिसे कहते हैं दोस्तों एच सी एल, ठीक है। एच सी एल को हम लेते हैं और दोस्तों क्या होता है, जब इसको अपने आयनों में तोड़ते हैं तो आयनों में तोड़ने के बाद हाइड्रोजन अलग हो जाता है और क्लोराइड अलग हो जाता है, ठीक है। एक होता है पॉजिटिव, एक होता है निगेटिव। तो दोस्तों हाइड्रोजन जो होता है वो होता है पॉजिटिव और आपका क्लोरीन होता है निगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, आपको प्लस वाला आयन मिला। प्लस वाला का मतलब क्या यहाँ पर है कि हाइड्रोजन आयन देते हैं, ठीक है, धनात्मक। यहाँ पर एक ऐसा है धनात्मक, इसीलिए यहाँ पर लिखा था धनावेशित आयनों में। तो यहाँ पर समझिएगा हाइड्रोजन मिल गया यहाँ पर। आगे दोस्तों यहाँ अगर यहाँ पर देखें हम लोग तो आपको दिख रहा होगा सल्फ्यूरिक अम्ल। ये क्या होता है, एच टू एस ओ फोर, इसका मतलब होता है सल्फ्यूरिक अम्ल। यहाँ पर हाइड्रोजन के दो आयन है, तो दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ, ये टू एच प्लस, मतलब हाइड्रोजन के दो आयन निकाल दिए गए। यहाँ पर आपके सल्फेट बचा हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखिएगा एस ओ फोर बचा है माइनस दो। तो सिंपल सी परिभाषा बिल्कुल थी, आप इसे याद कर लीजिएगा। और इसके साथ में दोस्तों आप इसका एक उदाहरण भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। पहला वाला है एच सी एल वाला, बिल्कुल सिंपल है, आप इसे आसानी से याद कर सकते हैं। अब देखिए इसके बाद में आप देखेंगे क्षार क्या होता है। क्षार क्या होता है, देखिए बिल्कुल वैसा ही होता है, थोड़ा अंतर होता है सिर्फ, ठीक है, अम्ल से थोड़ा अंतर होता है। कैसा होता है वो भी समझिएगा। यहाँ पर क्षारक वे पदार्थ हैं जो जल में घोलने पर क्या होते हैं, वियोजित होकर ऋणावेशित आयनों में केवल हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं। वहाँ पर क्या था, वहाँ पर था कि H प्लस आयन देते हैं, यहाँ पर होगा OH निगेटिव आयन देते हैं, बस इतना अंतर सिर्फ है। वहाँ पर क्या था, धनावेशित हाइड्रोजन आयन देते हैं, यहाँ पर क्या होगा, ऋणावेशित हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं, बस सिर्फ थोड़ा सा अंतर है। याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए। देखिए लिखा है नंबर एक, नंबर एक में दोस्तों यहाँ पर कहा गया है NaOH मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये आपका एक क्षार है। जब क्षार को अपने आयनों में तोड़ा गया तो सोडियम आपका पॉजिटिव हो गया, प्लस का हो गया, जिसकी परमाणु संख्या ग्यारह होती है और यहाँ परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है और आपका OH जो है वो निगेटिव हो गया। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर है KOH मतलब पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, इसे भी दोस्तों यहाँ पर तोड़ दिया गया है। तो इस प्रकार से आप समझ गए होंगे यहाँ पर आर्हेनियस के अनुसार क्षारक क्या होता है और अम्ल क्या होता है। अब दोस्तों हम यहाँ पर देखेंगे उदासीनीकरण क्या होता है, ठीक है, उदासीनीकरण सभी प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है डियर, ठीक है, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए लिखा है आर्हेनियस के आयनन सिद्धांत के अनुसार उदासीनीकरण वह रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें अम्ल के हाइड्रोजन आयन H प्लस, क्षारक के हाइड्रोक्सिल आयन OH माइनस के संयोग से अल्प मात्रा में जल के अणु बनते हैं। बिल्कुल सिंपल दोस्तों यहाँ पर है, अम्ल के हाइड्रोजन आयन H प्लस मतलब अम्ल जब बनता है तो उसमें क्या होता है, H प्लस होता है, इतना पता है। अब और क्षार में होता है OH माइनस। अब इन दोनों को मिलाया तो हाइड्रोजन के दो अणु बन गए, तो हो गया H टू, ऑक्सीजन का एक अणु हो गया O, तो जल बन गया है। तो बिल्कुल सिंपल परिभाषा है, क्या लिखा हुआ है, अम्ल के हाइड्रोजन आयन क्षारक के हाइड्रोक्सिल आयन का संयोग कर दीजिएगा तो जल के अणु बन जाते हैं, ठीक है। इसी क्रिया कहते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया। अब दोस्तों आगे आप क्या बताया गया है, आगे आपको दिखाया गया है एक आपका अम्ल है HCl, एक आपका क्षार है, मिला दिया गया तो आपका क्या बन गया यहाँ पर, यहाँ पर आप देखिएगा NaCl बन गया। इसके साथ साथ दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आपका क्या बन गया है H2O, जिसे क्या कहते हैं, जल कहते हैं। तो आपका क्या बन गया, जल बन गया। और दोस्तों ये NaCl क्या है, अगर इसकी बात करें तो आपका ये क्या है, लवण है, ठीक है, याद कर लीजिएगा लवण जिसे ये कहते हैं साल्ट, ये क्या आपका है, ये साल्ट है। और H2O की बात करें तो आपका हो गया जल। इसके साथ में क्या कहेंगे आप कि यह एक ऊष्मा शोषी नहीं ऊष्मा क्षेपी क्रिया है, ठीक है। ऊष्मा क्षेपी का मतलब होता है जो ऊष्मा को निकालती है। तो ये क्रिया बनने के बाद तेरह पॉइंट सात किलो कैलोरी की ऊष्मा हमें प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से दोस्तों मैंने आपको बता दिया है अम्ल क्षार और लवण मतलब उदासीनीकरण अभिक्रिया के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों इसी के साथ में हम अभी और पढ़ेंगे यहाँ पर कि ब्रांस्टेड लॉरी के अनुसार क्या होती है, ठीक है। वहाँ पर आपने पढ़ी थी आर्हेनियस के अनुसार, आगे आप पढ़ेंगे ब्रांस्टेड लॉरी के अनुसार। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अब आप चलिएगा यहाँ पर ब्रांस्टेड लॉरी के अनुसार। दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि ये परिभाषाएं नहीं आती है, लेकिन दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोस्तों ये दो हज़ार ग्यारह में बारह, चौदह, सत्रह और दोस्तों आपसे आगे भी पूछी जा चुकी है, ठीक है। इसलिए दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट है और जो चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है वही आपको सिर्फ पढ़ना है, तो आप पढ़िएगा इसे। देखिए दोस्तों सबसे पहले सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ देखेंगे तो लिखा है कि ब्रांस्टेड लॉरी की प्रोटॉन संकल्पना के अनुसार, इतना तो आपको पहले ही जोड़ देना है। अब आप देखिए अम्ल के बारे में पूछा गया है तो आप क्या कहेंगे, अम्ल वे पदार्थ हैं जो जलीय विलयन में प्रोटॉन देते हैं।
जलीय विलयन में प्रोटॉन देते हैं। वहां पर क्या था, जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते थे, यहाँ पर क्या है, प्रोटॉन देते हैं। बिल्कुल थोड़ा सा अंतर है, आप इस अंतर को समझिएगा। ब्रांस्टेड लॉरी वाले में क्या है, प्रोटॉन, और आर्हेनियस के उसमें उसमें क्या है परिभाषा में हाइड्रोजन आयन, ठीक है। इतना अंतर है, सिर्फ याद कर लीजिएगा, कोई डिफिकल्ट वाली बात नहीं, आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा यहाँ पर कि प्रोटॉन देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको समीकरण वही लिखना है, ठीक है, जो आपने देखा था पहले वाला, दोनों पहले वाले हैं, सिर्फ एच प्लस मतलब इसे क्या था हाइड्रोजन आयन, इसी को कह दिया है प्रोटॉन, ठीक है, इसी को क्या कहा है, प्रोटॉन का, बकाया सब आपका वही है। अब दोस्तों मान लीजिए अम्ल की परिभाषा एक और होती है, बिल्कुल सिंपल होती है। अम्ल क्या होते हैं, अम्ल वे पदार्थ हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं। ये तो आपने पहले ही सुनी होगी, कक्षा छः सात आपने सुनी होगी कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं स्वाद में खट्टे होते हैं, और क्षार वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में कसैले होते हैं। लेकिन दोस्तों अब आप पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे अम्ल के गुण, ठीक है। अम्ल के जब आप गुण पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको मिलेगा कि अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं और क्षार स्वाद में कड़वे होते हैं या कसैले होते हैं। दोस्तों मैंने आपको ये बता दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए इसकी थोड़ी और व्याख्या की गई है। यहाँ पर दोस्तों व्याख्या करने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या कहा गया है, कहा गया परंतु ब्रांस्टेड लॉरी के आधुनिक सिद्धांत के अनुसार जलीय विलयन में अम्ल जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन मुक्त अवस्था में नहीं रह सकते हैं, तो हाइड्रोजन आयन एच टू ओ के संयोग से हाइड्रोनियम आयन बना लेते हैं, एच थ्री बना लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक समीकरण बताया गया है जिसमें कहा गया है कि ये हाइड्रोजन मतलब क्या है, ये जल के अणुओं से संयोग करते हैं यहाँ पर है, और यहाँ पर बनाते हैं एच थ्री ओ प्लस मतलब हाइड्रोनियम आयन। तो दोस्तों यहाँ पर आपके लिए एक दूसरी परिभाषा भी आ गई है कि अम्ल वे पदार्थ हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोनियम आयन बनाते हैं या प्रोटॉन देते हैं। आप कुछ भी याद करिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोस्तों मैंने आपको बता दिया यहाँ पर, ठीक है। आप किसी तरीके से याद करिए, लेकिन आपको याद करना है। आगे देखिएगा दोस्तों, अब दोस्तों आपके लिए आ चुका है ब्रांस्टेड लॉरी की प्रोटॉन संकल्पना के अनुसार क्षारक क्या होते हैं। तो क्षारक वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति रखते हैं, अर्थात प्रोटॉन ग्राही होते हैं। वहाँ पर आपने पढ़ा था कि प्रोटॉन देते हैं, यहाँ पर प्रोटॉन लेते हैं या ग्रहण करते हैं। बस बिल्कुल सिंपल सा लिखा हुआ है। कैसे लिखा हुआ है, जैसे दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिएगा ये क्षारक है ओ एच, ओ एच क्या है, क्षारक है। ये क्या हुआ, इसने इसने ये है हाइड्रोनियम आयन है एच थ्री ओ, इसके साथ इसने की क्रिया, ये हाइड्रोनियम आयन पढ़ा था आपने, आपने पढ़ा था अभी क्रिया के इसके साथ, तो आपका बन गया जल और जल मतलब जल के दो अणु यहाँ पर बन रहे हैं। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर क्षारक आपका लिया जा रहा है, यहाँ पर हाइड्रोनियम आयन लिया जा रहा है, मिला दिया गया तो आपका बन गया है देखिए C S C C W H और आपका बन गया है एच टू ओ। तो दोस्तों आप एक चीज़ और कंफर्म कर लीजिएगा, जिसके भी लास्ट में, जिस यौगिक के लास्ट में ओ एच लगा होगा तो समझ लीजिए वो क्या होगा, वो आपका क्या होगा, क्षार, ठीक है। क्यों? क्योंकि दोस्तों आप पढ़ चुके भी हैं कि क्षारक वे पदार्थ होते हैं जलीय विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं, तो इसीलिए आप समझ लीजिए जिसके लास्ट में ओ एच लगा होगा वो क्या होगा, क्षार हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको अम्ल और क्षार की परिभाषा अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अगर दोस्तों आपको समझ में आ गया है तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों आपको बत-, बता दूं कि दोस्तों हमारे चैनल पर मैथ, इंग्लिश, Hindi, science, social science के बारे में बताया जाता है, ठीक है दोस्तों। उसके बारे में आपको वीडियो मिलेंगी, आप लोग उन वीडियो को देखिएगा और अपने पेपर में अच्छा स्कोर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।